हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ इडली की रेसिपी। इडली को सॉफ्ट और Spongy कैसे बनाएं ये आज मैं आप लोगों को बताऊंगी। इडली के बैटर के लिए मैंने लिए हैं 3 कटोरी चावल, 1.5 कटोरी उड़द दाल, 1 स्पून मेथी दाना। इन तीनों को मैंने 5-6 घंटे भिगो के रख दिया है। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी भिगो कर रख सकते हैं। उसके बाद इसे पीस लें और फिर नमक डाल दें और 4-5 घंटे के लिए फिर से इसे रेस्ट के लिए रख दें। अगर ठंडी का मौसम है तो आप इसे ओवरनाइट रेस्ट के लिए रखें और अगर गर्मी है तो 4-5 घंटे is more than enough. Batter को सांचे में डालने से पहले आप बैटर को अच्छी तरह से फेंट लें। आप जितनी अच्छी तरह से बैटर को फेंटेंगे उतना ही इसमें खमीर उठेगा और idli soft और Spongy बनेगी। सांचे में आप सबसे पहले तेल लगाएं। तेल इसलिए लगाया जाता है ताकि जब इडली बन जाए तो इसे हम इजीली निकाल सकें। इस तरह से आप अच्छी तरह से तेल लगा लें। अब हम इसमें बैटर को फिल करेंगे। ये देखिए, मैंने कुकर में पहले से ही पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था। पानी हमारा बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपना इडली का सांचा। अब इसे हम कुकर में रख देंगे। कुकर की सीटी निकाल देगा। इस इडली बनाते वक्त सीटी हटा देना चाहिए। ये मैंने चटनी बनाई थी। चटनी के लिए मैंने क्या क्या लिया है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले नारियल लिया है किसा हुआ, फुटाने, फली दाना, थोड़ा सा भुजिया, अदरक, हरी मिर्च, मीठा नीम, जीरा, नमक, धनिया पत्ती और लिया है दही। इन सबको मैंने पीस लिया है। अब चटनी में हम तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए पैन में डाला है तेल, राई, हींग, मीठा नीम और मैं इसमें एक मिर्ची डालूंगी। ये हमारा तड़का रेडी हो गया है। अब हम इसे चटनी के ऊपर डालेंगे। देखिए गाइस, हमारी चटनी कितनी टेम्पटिंग लग रही है। अभी इडली हुई नहीं है, 10 मिनट तो लगेंगे ही। और मैंने यहाँ पे सांभर रेडी कर लिया है। अगर आप लोगों को sambhar ki recipe चाहिए तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अब हमारी इडली बन चुकी है। इसे मैं कपड़े की मदद से अब बाहर निकालूंगी। अब इसे आप 2-3 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दें।
चक्कू की मदद से अब आप इडली निकाल लीजिए। देखिए गाइस कितनी इजीली निकल रही है, क्योंकि हमने इसमें तेल लगाया था इसलिए। ये हमारी इडली बनकर रेडी हो चुकी है। अब चलिए सर्व करते हैं। सबसे पहले मैंने प्लेट में सांभर रखा है। यहाँ मैं रख रही हूँ इडली और थोड़ी सी चटनी। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।